Friends, मेरे नाम है नीवा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरी चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बच्चों के लिए एक Maths की जबरदस बुक ये है Mental Maths, मतलब जो आपके बच्चे के दिमाग को बिल्कुल तेज करने वाली है Actually क्या है ना, normally हम लोग जो टेक्स बुक से पढ़ाते हैं उसे देखते ही बच्चे का मन खराब हो जाता कि पढ़ाई करने पढ़ेगी बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, यह है एक Mental Maths, बुक नमबर की अगर मैं बात करूँ तो मैंने 3 लिया है आप अपने बच्चे के एज के हिसाफ से यहाँ पर 4, 5, 6, 7, जो लेना चाते हो बोले सकते हो जैसे जैसे नमबर बढ़ते हैं बुक के वैसे वैसे उसके जो टॉपिक्स है ना, वो भी हार्ड होते रहते हैं यहाँ पर मैंने 3 लिया है अपनी बेटी के लिए बुक के अगर मैं बात करूँ तो मैट से रिलेटिट बहुत सही बुक है यह बहुत सही अफॉर्डबल भी है, सस्ती भी है मतलब MRP में आपको दिखा देती है इसके सिर्फ 90 रुपे है पब्लिशर के अगर मैं बात करूँ तो यह सावन पब्लिशर की है इसका नाम है टेक्स्ट में आपको इसका दिखाती है, इंडेक्स इतना कुछ कवर कर लिया जाता है सिर्फ एक बुक में, मतलब बुक मुझे यह बहुत अच्छी लगती देख सकता है चाहे वो ascending order हो, descending order हो, number का order हो, missing numbers हो, expanded form हो, या place value हो, increasing, decreasing, smallest, highest, Arabic numbers मतलब Roman numbers हो, addition हो, subtraction हो बेसिकली यह बुक बहुत सही है, अगर आपको बच्चा second, third में बढ़ता है ना, fractions हो, या फिर geometry shapes हो, time हो, hour हो, minute हो, और money हो यह आप देखो, पर हम आपको यही दिखा देती हूँ कि इस बुक में आपको क्या क्या मिलता है यह तो हो गया, इसका index, अब हम देखते है किस तरीके से, एक simple से plain black and white book है, basically, कोई colorful book नहीं है इस तरीके साब देख सकते हो, आप बच्चे को counting बगएरा दे सकते हो, काफी कुछ मेरे बेटी ने इसमें कर लिया है और पीछे भी है, देखो, यह भी है इसमें तो बहुत कुछ इसमें मेरी बेटी को मिला है, मेरी बेटी की तो यह favorite book है यह ascending, descending की कुछ sheets आपको मिल जाती है, हर topic पर आपको एक से दो pages मिलते है जैसे कि मैं आपको कुछ दिखाती हूँ, जैसे addition की word problems भी आपको मिल जाती है यह आप दिख सकते हो, normal problems भी आपको मिल जाती है दिमाग तेज करने के लिए इस तरीके की maps की problems भी आपको मिल जाती है जिसमें आपको कोई copy पे specially लिखने की ज़रोत नहीं, सिर्फ fingers पे आप count करके addition कर सकते हो और बच्चे के दिमाग को तेज कर सकते हो subtraction भी है यहाँ पर, multiplication भी आईगे देखो यह जो छोटे छोटे वाले serms होते है यह बच्चे के दिमाग को तेज करने के लिए बहुत अच्छे होते है इसमें आपको कोई वैसे लिखने की ज़रोत नहीं 23 x 7 लाइन खीचो अब count करो यह बिल्कुल आराम से ऐसे ही हो जाते है इसमें है यह देख सकता आप fractions भी है जो मैं अपनी बेटी को कल ही बढ़ा रही थी basically अभी उसको introduced नहीं हुआ है वर थोड़ा सा न मुझे अच्छा लगता है तो यह जैसे total 4 है कितने shaded है वो लिखना है तो fractions आप बच्चे को बढ़ा सकते हो time मेरी बेटी कर चुकी है यह आप देख सकते हैं time हर page पर जो questions है ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी खतम करने की कोशिश की गई है कोई topic जल्दी खतम करने की कोशिश नहीं की गई है distance यह अब मेरी बेटी का next class में आएगा I think अभी उसको introduced नहीं हुआ है तो बच्चों की अगर maths के लिए आप कोई अच्छी सी book ढून रहे हो ना मैं तो आपको advice करूंगी और price इसका बहुत affordable है 90 रुपीज इसका MRP है यह I think मैंने book shop से या Amazon से 70 रुपे के approximate वाली थी 70 से 80 के बीच में आपको मिल जाती है इससे सस्ती book आपको नहीं मिलेगी बच्चों की maths के लिए और मैंने मंगवाया है number 3, number 2 या number 1 लेंगे तो वो और ठोटे बच्चों के लिए मिल जाएगा बड़ा बच्चा है तो 4, 5, 6 तक आप जा सकते हो उमीद करती हूँ वीडियो पसंद आया है वीडियो थोड़ सा भी helpful लगा है तो आप वीडियो को like जरूर करोगे share जरूर करोगे इसके किस topic पर वीडियो देखना चाहते हो मुझे comment करके बता देना especially उस topic की वीडियो मैं आपके साथ share कर दूँगी Thank you, thanks for watching